हेलो, नमस्कार। कोविड 19 के इस मुश्किल घड़ी में हमें प्रत्यक्ष पाठशाला में जाकर अध्ययन करने का मौका नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग इनके द्वारा ऑनलाइन टीचिंग, ऑनलाइन अध्यापन यह कार्य शुरू किया जा रहा है। तो इसी के चलते बच्चों आपको एक सुनहरा अवसर प्राप्त हो रहा है। भले ही हम प्रत्यक्ष पाठशाला में न जा सके, लेकिन किसी भी बच्चे का शैक्षणिक नुकसान ना हो, इसलिए बृहन्मुंबई महानगर पालिका ने आपको प्रदान किया यह सुनहरा मौका। तो आइए बच्चों, आज हम यहाँ ऑनलाइन स्टडी का आनंद लें और आपको इसके अलावा जो हम यहाँ लेसन लेंगे तो इस लेसन के हमारे YouTube के चैनल के द्वारा आपको इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त होंगी तथा आप बीएमसी के इस चैनल के द्वारा इसकी अधिक से अधिक जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं और यह वीडियो आपके स्क्रीन पर भी दिखाई देंगे।
आओ बच्चों, आज हम अपने ऑनलाइन क्लास की शुरुआत करते हैं। आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ बच्चों कक्षा पहली, और आज का हमारा विषय है hindi और हमारे घटक का नाम है घटक क्रमांक छः बाजार। और मैं हूँ आपका मार्गदर्शक M C G M virtual classroom Dadar से महेंद्र Chitriv. तो देखो बच्चों, आपके स्क्रीन पर लिखा हुआ है ऊपर में चित्र वाचन, देखो समझो और बताओ। यहाँ पर आपके स्क्रीन पर चित्र भी दिखाया गया है। तो इसके अलावा मैं आगे में आपको और भी चित्र दिखाऊंगा। उन चित्रों को आपको ध्यानपूर्वक देखना है, उन चित्रों को समझना है और उन चित्रों के बारे में मुझे आपको बताना है। तो देखो यहाँ पर है चित्रवाचन, देखो समझो और बताओ। तो आपको चित्र में बाजार का चित्र दिखाई दे रहा है बच्चों। यहाँ पर देखो बाजार में सब्जी का चित्र आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा और, और भी बहुत सारी दुकानें यहाँ पर दिखाई दे रही है। साथ ही साथ कुछ लोग हैं, यहाँ पर जनता है जो बाजार में खरीदी के लिए गई हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर हमें दुकानदार भी बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। और आगे में मैं आपको चित्र दिखाने जा रहा हूँ बच्चों।
तो देखो बच्चों, यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है। यह चित्र है पुस्तक दुकान का। देखो, यहाँ पुस्तक दुकान में आपको बहुत सारी पुस्तकें दिखाई दे रही है। इन पुस्तकों में बच्चों स्वतंत्र वीरों की कहानियों की पुस्तक, फिर कविताओं की पुस्तक, बड़ बड़ गीत, सौंदर्य गीत, इसके अलावा साधु संत, इनकी भी यहाँ पर पुस्तकें मिलती है। इसके अलावा पुस्तक दुकानों में कैलेंडर, न्यूज़पेपर और भी सारी चीज़ें मिलती है जो हमें आवश्यक पुस्तक होती है। आज का युग जो है यह कंपटीशन का है। कंपटीशन के लिए भी बहुत सारी जो प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाएँ होती है, स्पर्धात्मक परीक्षाएँ, उनके लिए हमें अलग-अलग किताबें चाहिए होती है। तो वह सारी किताबें हम नेट पर सर्च मारकर पुस्तक दुकान में जाकर पुस्तकें खरीदते हैं। तो उन पुस्तक को खरीदने के लिए हमें पुस्तक दुकानों में जाना पड़ता है। तो आपके स्क्रीन पर देखो, यहाँ पर पुस्तक भंडार दिखाया गया है। दुकान में बहुत सारे पुस्तकें आपको सजी हुई दिखाई दे रही है और इस दुकान में अलग-अलग पुस्तकों के साथ एक टेबल दिखाई दे रहा है। उस टेबल के ऊपर में भी कुछ डायरिया और पुस्तकें भी रखाई रखी हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा बच्चों देखो, इस चित्र में आपको बहुत सारे खिलौने दिखाई दे रहे हैं। खिलौने यह नाम आते ही आप सभी बच्चे बहुत खुश हो जाते हो। क्यों? क्योंकि खिलौने पाने से, खिलौने मिलने पर हम लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। हम जब बाजार जाते हैं, कहीं मेले मंडई में घूमने जाते हैं, तो हम हमारे माता-पिता को, हमारे दादा-दादी जी को, हमारे बड़े भैया बड़ी दीदी को खिलौने खरीदने के लिए कहते हैं, क्योंकि खिलौने से खेलने, खिलौने के साथ में खेलने से अलग ही मज़ा आता है। अभी तरह-तरह के खिलौने निकल गए हैं, कोई सेल वाले, कोई बैटरी वाले। जिन खिलौने को पहले हम हाथों से ढकेलते थे, वह अभी अपने आप ही घूमने लगते हैं, चलने लगते हैं, इधर उधर उछलने कूदने लगते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे खिलौने, अलग-अलग प्रकार के खिलौने इस खिलौनों की दुकान में दिखाई दे रहे हैं। बाजारों में, मेले में बहुत सारे खिलौने की दुकान रहती है, तो उसी प्रकार की यहाँ पर एक दुकान हमें खिलौने की दिखाई दे रही है, जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। तो इस चित्र को भी आप ध्यानपूर्वक देखो, इस चित्र का निरीक्षण करो और इन चित्रों में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है यह मुझे बताओ।
उसके पश्चात देखो बच्चों, यहाँ पर एक चित्र दिखाई दे रहा है, जो चित्र है फलों का, फलों की दुकान का। यहाँ पर देखो फल विक्रेता अपने कंधे पर एक रुमाल रखे हुए दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ उस फल विक्रेता के जेब में मोबाइल भी हमें दिखाई दे रहा है और यहाँ पर बहुत सारे प्रकार के फल हमें दिखाई दे रहे हैं। देखो यहाँ पर हमें चीकू, इसके अलावा सेब, संतरा, मौसम्बी, अनार और भी बहुत सारे नाशपाती, ऐसे बहुत सारे फल हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं अलग अलग कलर के और बहुत ही सुंदर सुंदर फल यहाँ हमें इस दुकान में दिखाई दे रहे हैं। फल यहाँ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और फलों के माध्यम से हमारे स्वास्थ्य को भी मदद होती है। जब हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, जब हमें घर में बना हुआ कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होती है, तब हम डॉक्टर के पास में जाते हैं तो डॉक्टर हमें फल फ्रूट्स खाने के लिए कहते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि अनार खाओ, सेब खाओ। अनार के माध्यम से भी हमें ताकत मिलती है। वैसे तो सभी फलों से हमें कुछ ना कुछ फायदे होते ही है, इसलिए डॉक्टर्स भी कहते हैं कि हमें फल खाना चाहिए। फलों का जूस निकालकर जो व्यक्ति कुछ खाना खाता पीता नहीं है, जैसे अभी बूढ़े व्यक्ति जो एकदम मृत्युशैया पर पड़े हुए रहते हैं, जो अपने जीवन की अंतिम साँसें ले रहे होते हैं, उन लोगों को खाना पीना नहीं चलता है, तब इन फलों का जूस ही, इन फलों का जूस निकालकर नली के द्वारा उनको पिलाया जाता है, जिससे उनके शरीर में थोड़ी एनर्जी आती है, ताकत आती है और वह इन फलों के सहारे, इन फलों के जूस के सहारे ही जीवित रहते हैं। तो देखो बच्चों, यहाँ पर आपको फलों का चित्र दिखाई दे रहा है, यह फल की दुकान है। इस चित्र को भी आप गौर से देखो, इसका निरीक्षण करो और कौन-कौन से फल आपको दिखाई दे रहे हैं, इससे आपको क्या समझ में आया, यहाँ सब मुझे बताना है। उसके पश्चात देखो बच्चों, हम सभी नए नए कपड़े मिलने पर बहुत खुश हो जाते हैं। जब हमारे मम्मी पापा, बड़े भैया, दादा दादी, मामा मामी, मौसा मौसी, बुआ बुआ जी जो रहते हैं, वह हमारे लिए नए नए कपड़े खरीद कर लाते हैं दुकानों से। जैसे हमारे यहाँ कोई शादी का कार्यक्रम हो या फिर और भी कई कार्यक्रम होते हैं, गणेशोत्सव, अभी हाल ही में अभी दीपावली का सीजन आने वाला है, दीपावली यहाँ त्यौहार आने वाला है, तो दीपावली के त्यौहार में सभी बच्चे नए नए कपड़े खरीदते हैं। उनके मम्मी पापा आप लोगों के लिए नए नए कपड़े खरीद कर लाते हैं तो तब नए नए कपड़े मिलने पर हम सभी, अर्थात ही आप बच्चे लोग बहुत ही खुश हो जाते हो, आपके खुशी का ठिकाना नहीं रहता। नई नई T shirt shirts, trouser, jeans, jacket और भी बहुत सारे कपड़े कपड़ों की दुकान में मिलते हैं। तो आपके स्क्रीन पर देखो, यहाँ पर कपड़ों के दुकान का एक चित्र दिखाया गया है और इस दुकान में अलग-अलग कई प्रकार के यहाँ पर कपड़े दिखाई दे रहे हैं, जहाँ पर हमें टी शर्ट भी दिखाई दे रहे हैं, अर्थात हाफ गला, फुल गला, अर्थात राउंडेड गले वाली भी टी शर्ट यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है, छोटे हाथ वाली, लंबे हाथ वाली यहाँ पर, और अलग-अलग कलर की कई टी शर्ट यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर लेडीज सूट अर्थात महिलाओं के कपड़े भी हमें दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ कपड़ों की दुकान में सभी प्रकार के कपड़े हमें दिखाई दे रहे हैं, जो बहुत ही सुसज्जित और बहुत ही मनोरम लग रही है। तो इस दुकान का भी आप ध्यानपूर्वक बच्चों निरीक्षण करो। इसके बाद में देखो बच्चों, एक चित्र आपको दिखाई दे रहा है और वह चित्र है गुब्बारे का। गुब्बारे आप सभी खेलते ही हो, गुब्बारे फुलाते हो। मेले में, बाजार में गुब्बारे की दुकान लगी रहती है। गुब्बारे मिलते हैं जैसे सेब का, सेब कलर, अर्थात जैसे सेब का आकार होता है वैसे ही गुब्बारे अभी बन जाते हैं, वैसे गुब्बारे बनाए जाते हैं। फिर अलग-अलग प्रकार के शेप वाले भी गुब्बारे हमें दिखाई देते हैं, राउंडेड वाले बड़े-बड़े गुब्बारे हमें दिखाई देते हैं। फिर जैसे हमारा जन्म दिवस रहता है, किसी का हैप्पी बर्थडे रहता है, फिर जैसे हमारे मम्मी पापा की हो, मौसा मौसी की हो, शादी की सालगिरह, मैरिज एनिवर्सरी रहती है, तो उसमें भी जो कार्यक्रम रहता है उस कार्यक्रम को सजाने के लिए कार्यक्रम जब हम अरेंज करते हैं तो वहाँ पर शुरुआत में उसको सजाने के लिए गुब्बारों का उपयोग किया जाता है। सारे कमरे को या सारे दीवारों को गुब्बारों से सजाया जाता है। गुब्बारे बांधकर, गुब्बारे चिपका कर उन्हें सजाया जाता है। फिर उन गुब्बारों के अंदर में छोटे-छोटे ऐसे मोती भी डाले जाते हैं और फिर उन गुब्बारों को अगरबत्ती के द्वारा, अगर हम अगरबत्ती से उन गुब्बारों को अगरबत्ती लगाते हैं तो वह गुब्बारे फूटकर नीचे के सारे मोती जो रहते हैं वहाँ हमारे ऊपर आकर गिरते हैं, या यूँ कहे कि जिसका जन्म दिवस है, जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, उनके ऊपर में गिरते हैं और वह मौसम रंगीन और एक सुहाना सा मौसम हो जाता है। तो यहाँ पर देखो बहुत सारे यहाँ पर गुब्बारे आपको दिखाई दे रहे हैं, स्टार कलर के भी आपको यहाँ पर गुब्बारे दिखाई दे रहे हैं और एक गुब्बारे पर वन लिखा हुआ है और उसके साइड में लिखा है फर्स्ट बर्थडे गर्ल। देखो यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि बर्थडे, मैरिज एनिवर्सरी और भी अनेक कार्यक्रम, गणेशोत्सव, दीपावली में, दीपावली के समय में अगर हमें अपने घर को सजाना है, हमारे दीवारों को सजाना है, तो उसमें भी गुब्बारों का अत्यधिक महत्व है। तो यह गुब्बारे हम खरीद कर अपने कमरों को, अपने दीवारों को सजाने का कार्य करते हैं। तो बच्चों, आप इस गुब्बारे के चित्र को भी जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इसे देखो, ध्यानपूर्वक इसका निरीक्षण करो और आपको इससे क्या समझ में आया मुझे बताओ। फिर देखो बच्चों, हमारे रोज़मर्रा के जीवन में, हमारी दैनंदिन दिनचर्या में सब्जियों का भी विशेष महत्व होता है। आपके स्क्रीन पर देखो, सब्जियों का चित्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पर खूब हरी भरी सब्जियाँ आपको दिखाई दे रही है। जैसे हम रोज़ खाना खाते हैं तो हम रोटी और चावल तो पकाते हैं, लेकिन उसके साथ में हमें सब्जी की भी आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर वेजिटेबल्स की शॉप आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। इन सब्जियों को जब हम मार्केट से खरीदते हैं तब इसे घर में जाकर हम पकाते हैं। लेकिन बच्चों, एक सावधानी यहाँ पर बरतो कि जब भी आप बाजार से सब्जियाँ खरीदते हो तो उन सब्जियों को कई प्रकार के लोग छूते हैं, कई प्रकार के लोगों के गंदे हाथ उन सब्जियों को लगे होते हैं। कोई देखता है कि सब्जी ताज़ी है या नहीं, ऐसे हाथ लगा लगा कर छोड़ देते हैं और फिर वह सब्जियाँ कई दूर से आती है ट्रक भर भर के, तो उन सब्जियों में कीटाणु भी रहते हैं। तो जब घर को जाते हो तब उचित रूप से गर्म पानी कर कर उस गर्म पानी में इन सब्जियों को डालकर इसे धोना आवश्यक है और सब्जियां हमेशा काटने के पहले ही धोना चाहिए। अभी यहाँ पर देखो बैगन, बैगन की फोटो भी आपको दिखाई दे रही है। इसके अलावा प्याज, फूल गोभी, गाजर, फिर कोथिम्बीर, यह सारे चित्र आपको यहाँ पर आपके स्क्रीन पर दिखाए गए हैं, जो कि एक सब्जी के दुकान का चित्र है। तो इस चित्र से आपको यही समझ में आ रहा है बच्चों कि यह हरी सब्जियां हमें कभी भी धोकर खाना चाहिए। जब हम घर जाते हैं तब इन्हें पहले धोना चाहिए और फिर उचित रूप से साफ सुथरे बर्तन में इसे काट कर रखना चाहिए। और सब्जी काटने के बाद में उन्हें कभी भी धोना नहीं चाहिए, क्योंकि हरी सब्जियों में कई प्रकार के विटामिन पाए जाते हैं। तो इन विटामिन को जैसे के वैसे बनाए रखने के लिए यह आवश्यक है कि काटने के पहले ही हम सब्जियां धो लें। काटने के उपरांत अगर हम सब्जियां धोते हैं तो उन सब्जियों के जो भी जीवन सत्व है, जो भी विटामिन्स है, वह सब व्यर्थ चले जाते हैं। और हम सब्जियां खाते ही इसलिए है ताकि हम तरोताज़ा और स्वस्थ रह सके। लेकिन अगर हम काटने के बाद, सब्जियां काटने के बाद उन्हें धोते हैं तो उसके सारे जीवन सत्व, उसके जो विटामिन्स है, वह सब वापस बाहर चले जाते हैं, वह बेकार हो जाते हैं। इसलिए कभी भी सब्जियों का इस्तेमाल हमें सावधानी पूर्वक करना चाहिए। और आपके स्क्रीन पर जो चित्र दिखाई दे रहा है इसका भी आप ध्यानपूर्वक निरीक्षण करो बच्चों।
तो बच्चों, अभी हमने घटक देखा बाजार। मैंने आपको अभी बाजार इस घटक के बारे में जानकारी दी। मैंने बाजार के कुछ चित्र भी आपको दिखाए। बाजार में कौन-कौन सी दुकानों का समावेश होता है, उन दुकानों का चित्र मैंने आपको दिखाया। आपके स्क्रीन पर वहाँ सारे चित्र भी दिखाई दिए। आपने उन चित्रों को ध्यानपूर्वक देखा भी, उसका निरीक्षण किया। अब आपको उन चित्रों को देखकर चर्चा करना है और मुझे बताना है कि आपको उन चित्र में और क्या-क्या दिखाई दिया। अब हम बच्चों देखते हैं इस घटक के स्वाध्याय। तो देखो बच्चों, स्वाध्याय में पहला स्वाध्याय कि बाजार में आपने क्या-क्या देखा बताओ। अभी मैंने आपको चित्र दिखाया तो उस बाजार के चित्र में आपने क्या-क्या देखा है। इसके अलावा भी आप बाजार जाते हो तो वहाँ पर क्या-क्या देखते हो, वहाँ सब आप मुझे बताना है। मुझे आपको बताना है कि बाजार में आप क्या-क्या देखते हो, आपने क्या-क्या देखा। फिर देखो बच्चों, स्वाध्याय में दूसरा स्वाध्याय है कि आपको कौन-कौन से खिलौने पसंद है बताओ। अभी मैंने आपको खिलौने की भी फोटो दिखाया, खिलौने की भी पिक्चर, खिलौने की भी तस्वीर आपके स्क्रीन पर दिखाई दी। तो आपको अब बताना है कि आपको कौन से खिलौने पसंद है। इन खिलौनों में से या इन खिलौने के अलावा और आपको कौन-कौन से खिलौने पसंद है, उसके बारे में आपको मुझे बताना है।
तो बच्चों, आज आपने जो लेसन देखा उस लेसन को बार-बार देखकर पढ़कर उसे समझने की कोशिश करो, क्योंकि एक बार पढ़ने से देखने से कोई भी चीज पूरी तरह से समझ में नहीं आती है। इसलिए कोशिश करो कि इसका आप बार-बार सराव करें, क्योंकि बच्चों कहा जाता है कि करत करत अभ्यास ते जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जात है सिल पर होत निशान। इसका अर्थ यह है बच्चों कि अज्ञानी से अज्ञानी व्यक्ति भी अगर निरंतर अगर से कोई कार्य करने की कोशिश करे, किसी भी चीज को मन लगाकर पढ़े, उसे देखे, समझने की कोशिश करे, तो वह उस चीज को अवगत कर सकता है। जैसे आपको उदाहरण में दिखाया गया है कि जैसे हम कुएं से बाल्टी के द्वारा, जो रस्सी वाली बाल्टी रहती है उसके द्वारा पत्थर की कुआं रहती है, जब हम पानी खींचते हैं बच्चों तो वह पत्थर पर निशान बन जाते हैं। उसका अर्थ यह है कि अगर से अज्ञानी से अज्ञानी व्यक्ति भी अगर हर चीज को करने की कोशिश करे तो वह उस चीज को प्राप्त कर सकता है। तो बच्चों, इसी प्रकार आप भी इस लेसन को अवश्य पढ़े और बार-बार पढ़े, और कुछ समस्या आती है तो उसके लिए तो बच्चों हम हैं ही। इसके आगे की जानकारी आपको हमारे अगले वीडियो में प्रदर्शित की जाएंगी। इसके लिए आप जो नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है उसे प्रेस अवश्य करें और अपना नोटिफिकेशन ऑन रखें, ताकि जो आगे के हमारे वीडियो आपको दिखाए जाएंगे वह आपको जल्दी से जल्दी प्राप्त हो सके। तो बच्चों, आप अपना ध्यान रहे, रखें, सुरक्षित रख रहे और हर चीज की सावधानी बरतें। धन्यवाद।